हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपको मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज हम बनाएँगे हेल्दी हेल्दी जेली वाला मिठाई, जो कि देखने में जितने अच्छे लगते हैं उतने खाने में भी बहुत टेस्टी लगते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हमने 500 ग्राम अंगूर लिया है। अंगूर को हम पानी डाल करके अच्छे से साफ़ कर लेंगे। अच्छे से साफ़ करने के बाद इसे हम जार में डाल करके पीस लेंगे। तो यहाँ पर हम जार में डाल दिए हैं। थोड़ा सा पानी डाल देंगे, थोड़ा सा पानी डाल करके पीस लेंगे। तो ये देखिए अंगूर जो है पिसा गया है। इसे हम बड़ा छन्नी में डाल करके छान लेंगे। तो यहाँ पर हम एक चम्मच से इस तरह से हल्का हिलाते हुए अंगूर का जो जूस है उसे निकाल लेंगे। इस तरह से चम्मच से चलाते हुए निकालेंगे तो अंगूर का जो जूस है आसानी से निकल जाएगा। तो ये देखिए हमारा अंगूर का जूस बन के तैयार है। तो यहाँ पर हम पैन लिए हैं, पैन को गर्म कर लेंगे। गर्म पैन में हम अंगूर का जूस को डाल देंगे। डाल करके हम अंगूर के जूस को पकाएँगे। गैस को मीडियम फ्लेम पर रखेंगे। अब इसमें हम डालेंगे एक बूंद ग्रीन फ्रूट कलर। एक बूंद डाल करके हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करते हुए अंगूर के जूस को हम चलाते रहेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम डालेंगे चीनी। चीनी को अच्छे से मिक्स करते हुए अंगूर का जूस जो है उसे पकाएँगे। तो लगातार चलाते हुए हम पकाएँगे। तो यहाँ पर चीनी जो है अच्छे से मिक्स हो गया है और ये देखिए उबाल आने लगा है। अब इसमें हम डालेंगे डेढ़ चम्मच कॉर्नफ्लावर। कॉर्नफ्लावर को लेकर के हम थोड़ा सा पानी डाल करके घोल लेंगे इसको। कॉर्नफ्लावर को अच्छे से घोलने के बाद हम अंगूर के जो जूस पका रहे हैं इसमें डाल देंगे। डाल करके हम लगातार चलाते रहेंगे। गैस को हम मीडियम या हाई रखेंगे। ये देखिए लगातार चलाते हुए जो अंगूर का जूस है वो गाढ़ा होने लगा। गाढ़ा होने के बाद जो है ये जेली की तरह बनने लगा है। तो ये देखिए इस तरह से अगर गाढ़ा होने लगे तो गैस को हम बंद कर देंगे।
तो यहाँ पर हम गैस को बंद कर लिए हैं। अब यहाँ पर हम कोई एक इस तरह का बर्तन ले लेंगे और इसमें हम जेली को डाल देंगे। सभी जेली को डालने के बाद हम इसे रूम टेम्परेचर पर एक घंटा के लिए ठंडा होने देंगे। तो ये देखिए दोस्तों, एक घंटा हो चुका है और जेली जो है अच्छे से बन चुका है। अब इसे हम किसी प्लेट या थाली में निकाल लेंगे। निकालने के बाद ये देखिए दोस्तों, कितना अच्छे से हमारा जेली वाला मिठाई जो बन के तैयार हुआ है। तब इसे हम चाकू से काट लेंगे। तो दोस्तों, हमारा ये अंगूर का जेली वाला मिठाई आपको कैसा लगा आप ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सभी जेली को हमने इस तरह से काट करके शेप दे दिया है। तो दोस्तों, हमने पहली बार बनाया है जेली वाला मिठाई, तो बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार हुआ है। तो आप भी इस तरह से बना सकते हैं। यहाँ पर हम सभी जेली मिठाई को एक एक करके अलग कर लिया है। अब इसके ऊपर हम बादाम से गार्निश कर लेंगे ताकि देखने में अच्छा लगेगा। जेली वाला मिठाई ज़्यादातर बच्चों लोग को पसंद आता है, तो आप भी इस तरह से जेली मिठाई बना सकते हैं। अंगूर से या कोई भी फ्रूट से आप फ्रूट कलर डाल करके कॉर्नफ्लोर डालने से जेली वाला मिठाई बनके तैयार हो जाएगा और टेस्टी के साथ साथ हेल्दी भी रहेगा। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा।